हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपका magnet brains के J double E and NEET channel पर। ये एक ऐसा चैनल है जहां पर आपकी तैयारी होती है IIT-JEE की या फिर NEET की, एंड साथ ही साथ आपको इस चैनल में मिलता है फाउंडेशन कोर्स, ठीक है, जो कि एक बेसिकली ब्रिजिंग है बिटवीन नाइन टेंथ एंड इलेवन ट्वेल्थ, ठीक है। मतलब अगर आपका टारगेट है JEE या फिर NEET, तो एक्चुअल में तो जो तैयारी होती है वो शुरू हो जाती है नाइन्थ एंड टेंथ से, ठीक है। तो उनके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्स है, ठीक है। तो आज हम शुरू करेंगे फाउंडेशन कोर्स फिजिक्स में जो आपका चैप्टर है kinematics in one dimension, उसमें हम बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा important topic that is equations of uniformly accelerated rectilinear motion, ठीक है। मतलब स्ट्रेट लाइन के अलोंग अगर motion हो रहा है, ठीक है, विथ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, तो वहां पर कुछ इक्वेशंस होती हैं वो अपन को देखना है, ठीक है। वो बहुत ही इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, मतलब इस चैप्टर में आगे आने वाले टॉपिक्स में तो इसका इस्तेमाल आप देखोगे ही, साथ में साथ ही साथ मैं ये कहूंगा कि आगे आने वाले बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स हैं जहां पर इसका आप इक्वेशन मतलब इसका यूज आप देखोगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, तो बिल्कुल ध्यान से आप लोग को सुनना है, ठीक है। अब लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो हमारा फाउंडेशन कोर्स मॉड्यूल है ना, ठीक है, इसमें हम लोग एक्चुअली में क्या-क्या प्रोवाइड करते हैं, एक बार मैं आपको इन शॉर्ट बताता हूं, ठीक है। देखो ध्यान से, फाउंडेशन कोर्स मॉड्यूल में आपको मिलेगा टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन वीडियोस, ठीक है। हर चैप्टर को टॉपिक में डिवाइड करके पर्टिकुलर टॉपिक का आपको एक्सप्लेनेशन वीडियो मिलेगा। उस वीडियो से रिलेटेड जो पॉसिबल आपके क्वेश्चंस हैं वो उसका डीपीपी आपको मिलेगा, उसका सोल्यूशन वीडियो भी आपको मिलेगा। उसके बाद जैसे ही आपका चैप्टर खत्म हो जाता है then उसके बाद मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद आता है आपका डाउट सॉल्विंग सेशन, मतलब लाइव सेशन के थ्रू आपके डाउट्स को भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। उसके बाद आएगा आपका weekly test paper chapter wise, मतलब चैप्टर वाइज जैसे एक चैप्टर खत्म होगा फिर उसका टेस्ट होगा, तो आप अपने आप को एसेस कर पाएंगे कि आपने कितना इस चैप्टर से सीखा है, ठीक है। उसके बाद आएगा आपका guidance about paper pattern, stress management etcetera and official notification related to examination. जैसे ये जो आपका फाउंडेशन कोर्स है उससे आपका तैयारी तो होती है, मतलब टारगेट रहता है आपका JEE या फिर NEET, लेकिन साथ ही साथ जो कुछ एग्जाम्स होते हैं आपके नेशनल लेवल के एग्जाम्स लाइक ओलंपियाड हो गया, एनटीएससी हो गया, तो वो कब एग्जाम होगा, क्या, क्या कैसा पैटर्न होगा उसका, कैसे अटेम्प्ट करना है, ये सारी स्ट्रैटेजीज भी आप लोग को बताई जाएंगी। उसके बाद आपका आएगा chapter wise one shot revision, मतलब चैप्टर खत्म हो जाने के बाद उसका वन शॉट में एक आपको रिवीजन वीडियो मिलेगा, एक बार में आप पूरा चैप्टर रिवाइज कर सकते हैं। उसके बाद है आपका ऑनलाइन टेस्ट सीरीज, तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज के थ्रू आप अपने आप को फिर से असेस कर सकते हैं कि कितना आपने उस चैप्टर से सीखा है, ठीक है। तो असेसमेंट के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल रहेगा ये, ठीक है। तो इतना सब कुछ मिलता है आपको इस पूरे फाउंडेशन कोर्स मॉड्यूल में, है ना। तो चलें शुरू करते हैं अपना अब हम टॉपिक अपना equation of uniformly accelerated rectilinear motion, ठीक है। चलो ध्यान देना आप लोग यहां पर, These equations give the relation between velocity, displacement, time and uniform acceleration of the moving body along straight line. ठीक है, देखो ये जो अपन इक्वेशंस देखने वाले हैं ना, ठीक है, इसमें शर्त है कुछ। ये इक्वेशन तभी वैलिड होता है जब एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म हो, कांस्टेंट एक्सेलरेशन हो, ठीक है, या फिर जीरो एक्सेलरेशन हो, है ना, ठीक है। मतलब यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है तभी ये इक्वेशंस वैलिड होंगे, ठीक है। अगर नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन हुआ तो ये इक्वेशन को आप यूज नहीं कर सकते। मतलब अगर एक्सेलरेशन की वैल्यू बदल रही है तो वहां पर आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते, ठीक है। चलो, तो क्या है वो इक्वेशन? तो पहला इक्वेशन है, देखो, first equation is v equal to u plus at, v equal to u plus at, ये है आपका पहला equation v equal to u plus at, जिसमें v होता है आपका फाइनल वेलोसिटी, u आपको मालूम है ये होता है इनिशियल वेलोसिटी, और a होता है एक्सेलरेशन, और t जैसा कि आपको मालूम है ये होगा टाइम टेकन, ठीक है। तो v equal to u plus at, ये होता है पहला equation of motion. आओ इसका हम डेरिवेशन देखते हैं, ये कैसे आया इक्वेशन। देखो ध्यान से, यहां पर अगर डेरिवेशन की बात करें तो डेरिवेशन में आप ये बताओ, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला आपको पता है ना, जो प्रीवियस वीडियो था वो एक्सेलरेशन के ऊपर था, वहां से जाके देख सकते हैं आप। तो acceleration of any body is given by rate of change of velocity, मतलब ratio of change of velocity and time, ठीक है। तो यहां पर चेंज ऑफ वेलोसिटी मतलब v माइनस यू ना अपॉन टाइम, ठीक है। Final minus initial is change in velocity upon time. तो यहीं पर देखो आप क्रॉस इनटू करोगे तो ये at हो जाएगा equal to v minus u, u को आप शिफ्ट करो यहां पर तो at plus u is equal to v, या फिर v को ऐसा लिखो, u पहले लिख दो प्लस at, बात एक ही है। ये होता है आपका पहला इक्वेशन, इसका डेरिवेशन सिंपल, ठीक है। तो एक्सेलरेशन का जो फॉर्मूला है ना उसी को मॉडिफाई करके बना दिया गया है पहला equation of motion, है कि नहीं, ठीक है। तो ये हो गया आपका simple first equation of motion का डेरिवेशन। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लें, फिर देखते हैं सेकंड equation of motion.
चलें अब देखते हैं सेकेंड इक्वेशन क्या है। S equal to U T plus half A T square. थोड़ा सा बड़ा करके लिखता हूं मैं इसको, तो S equal to, ये स्मॉल एस ही है लेकिन S equal to U T plus half A T square. तो इसमें जैसा आपको पता है u तो वही होगा, इनिशियल वेलोसिटी होता है, a acceleration t time taken. तो जो एक्स्ट्रा में आपको ये s दिख रहा है ना, ये बता देता हूं, ये होता है displacement of a body, displacement of a body, ठीक है। कितना बॉडी ने डिस्प्लेसमेंट किया है वो s शो करता है, ठीक है। और अगर एक ही डायरेक्शन में motion हो रहा है तो हम कहते हैं कि डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस एक ही चीज है, है ना, ठीक है। चलो तो ये हो गया आपका सेकेंड equation of motion. इसका डेरिवेशन करते हैं, आओ देखो ध्यान से, यहां पर बड़ा सिंपल डेरिवेशन है इसका, ठीक है। देखो ध्यान से, डेरिवेशन की बात करें तो यहां पर देखो, आप ये बताओ average velocity, previous to previous video में मैंने बताया था वेलोसिटी एंड their types, तो वहां पर एवरेज वेलोसिटी मैंने बताया हुआ है। तो एवरेज वेलोसिटी के दो फॉर्मूले होते हैं, ठीक है। एक होता है simple displacement upon time taken और एक होता है एवरेज वेलोसिटी का initial velocity plus final velocity upon two, ठीक है भाई। दोनों ही एक ही चीज है, दोनों के बस अलग अलग फॉर्मूले हैं, लेकिन दोनों एवरेज के हैं, तो हम इनको इक्वेट कर सकते हैं ना, ठीक है। चलो तो ये दोनों फॉर्मूले एक ही क्वांटिटी के हैं तो इनको इक्वेट कर सकते हैं। Therefore S by T is equal to U plus V by two, ठीक है। तो आप देखो यहां पर ध्यान से, यहां पर आप जरा ये सोच के बताओ इसमें ऐसा क्या है जो यहां पर नहीं है। तो आप बताओ कहीं पर आपको v दिख रहा है क्या? यहां पर v फाइनल वेलोसिटी नहीं ना, तो यहां क्या कर रहा है, हटाओ उसको यार, ठीक है। तो मैं v को लिखूंगा फर्स्ट इक्वेशन से u प्लस ए टी, ठीक है। तो ये देखो ध्यान से आप लोग, यहां पर s upon t as it is, u as it is plus v, v को लिख सकते हैं u प्लस ए टी ना, u प्लस ए टी और होल अपॉन में टू चल रहा है, ठीक। यहां लिख दो बाजू में फर्स्ट equation of motion से, ठीक है। चलो भाई अब देखो ध्यान से आप लोग यहां पर u प्लस u कितना हो गया, two u plus A T upon two is equal to s upon t.
है ना। अब देखो ध्यान से आप लोग, यहां पर s upon t as it is अलग अलग करेंगे तो आप ये बताओ लिख सकते हैं क्या ऐसा two u upon t two plus a t upon two? हाँ भाई लिख सकते हैं यार, ये कैंसिल आउट हो गया। अब t का क्रॉस इंटू करेंगे तो ये दोनों टर्म में इंटू होगा ना यार, बिल्कुल होगा। तो u into t u t और a t by two into t, तो ये ए टी स्क्वायर हो गया ना, हाफ ए टी स्क्वायर है ना। ये जो अपॉन का टू है उसको बाहर वन बाय टू लिख सकते हैं यार, और a t into t is a t square, ठीक है। तो ये है आपका simple derivation s equal to u t plus half a t square, ठीक है। This is your third equation, sorry second equation of motion, clear. चलें तो ये आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर बात करते हैं थर्ड equation of motion को लेके। चलें अब देखिए ध्यान से, यहां पर जो थर्ड इक्वेशन है वो क्या है, v square minus u square equal to two a s, ठीक है। अभी देखो ध्यान से क्या है ये, v square minus u square equal to two a s, final velocity का स्क्वायर माइनस इनिशियल वेलोसिटी का square equal to two into acceleration into displacement, ठीक है। चलो अब देखो ध्यान से, यहां पर इसका डेरिवेशन करना है अपने को, तो सेम सेम एवरेज वेलोसिटी वाला ही फंडा यूज करेंगे डेरिवेशन में। तो ये देखो ध्यान से, since average velocity is equal to u plus v by two, एक फॉर्मूला ये होता है, एंड एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है s अपॉन टी भी, है कि नहीं, ठीक है। तो आप बताओ इन दोनों को हम इक्वेट कर सकते हैं कि नहीं? तो यहां पर दोनों सेम क्वांटिटी का फॉर्मूला है, तो आप बोलेंगे from one and two, from one and two u plus v by two is equal to s by t, ठीक है। अब ये बताओ कहीं पर आपको टाइम दिख रहा है क्या यहां पर? नहीं ना, तो यहां टाइम क्या कर रहा है, हटाओ इसको। तो हटाने का मतलब क्या, मिटा दें इसको ऐसा? नहीं ना, तो यहां पर अपन को किसी से रिप्लेस करना पड़ेगा इसको। आओ एक काम करो, इसको पहले होल्ड पे डालो, ये एक काम करो पहले एक टी को ऊपर मल्टीप्लाई करो फिर हटाएंगे। अच्छा ये बताओ u प्लस वी को अगर v प्लस यू लिख दूं तो तुम्हें कोई दिक्कत तो नहीं है? ठीक है, अपॉन टू, अरे u प्लस वी बोलो या v प्लस यू बोलो, बात तो बराबर ही है। और t का क्रॉस इंटू कर दो, अभी तुम्हें समझ में आएगा मैंने ऐसा क्यों किया, ठीक है ठीक है। अब देखो t की वैल्यू पुट करनी है, तो एक काम करो इसको अभी इक्वेशन नंबर थ्री दो, अभी t की वैल्यू निकालते हैं। आप ये बताओ पहला जो इक्वेशन पढ़ा आपने, since from first equation of motion, first equation of motion, ठीक है, यहां से v equal to u plus a t होता है ना, तो क्या यहां से तुम टाइम की वैल्यू निकाल लोगे? हाँ निकाल लेंगे, सेपरेट करना होगा यार। V minus u is equal to a t, तो a को डिवाइड करोगे ना यार, v minus u upon a, this is equal to t ना। ये जो t की वैल्यू है वो यहां पर पुट कर सकते हैं अपन, ठीक है। चलो आप पुट करते हैं, फ्रॉम थ्री, फ्रॉम थ्री, ये देखो v plus u by two, v plus u by two, ठीक है, और यहां पर v minus u by a equal to चल रहा है s। अब आप देखो ध्यान से, v plus u into v minus u, तो यहां पर आइडेंटिटी दिख रही है ना, algebraic identity, a plus b into a minus b, ये होता है a square minus b square यार, ठीक है। तो v plus u into v minus u, ये होगा आपका v square minus u square upon में क्या है टू ए इक्वल टू क्या है s, तो क्रॉस इंटू कर दिया हमने, तो v square minus u square equal to two a s, ठीक है। तो ये हो गया आपका सिंपल सा डेरिवेशन थर्ड इक्वेशन का, ठीक है। तो यहां पर तीन इक्वेशन अपन ने देखे, एक देखा v equal to u plus a t, और एक देखा s equal to u t plus half a t square, और एक देखा v square minus u square equal to two a s। तो ये तीन इक्वेशन हैं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है। देखने में तो ये बहुत सिंपल इक्वेशंस दिखते हैं, लेकिन ये बहुत आतंक मचाते हैं ये, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है। चलें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर अपन बात करेंगे। यहां पर एक और फॉर्मूला अपन देखने वाले हैं, ठीक है, वो क्या है, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप लोग। चलें अब देखें यहां पर ध्यान से, ये दिख रहा है आपको एक और फॉर्मूला, क्या है ये? Distance travelled in nth second, मतलब किसी पर्टिकुलर टाइम का अगर अपन को डिस्टेंस निकालना है या डिस्प्लेसमेंट निकालना है तो ये फॉर्मूला यूज होगा। आइए मैं समझाता हूं, पहले एक काम करो, ये जो अपना सेकंड equation of motion था ना, ठीक है, उसको जरा लिखता हूं मैं, s equal to u t plus half a t square, ठीक है। ये इक्वेशन कब यूज करेंगे? जब मुझे डिस्प्लेसमेंट निकालना हो किसी पर्टिकुलर टाइम का, ठीक है। जैसे मान लो मैंने कहा कि यार एक बॉडी है जिसकी वेलोसिटी है सपोज करो 10 मीटर पर सेकेंड, 10 मीटर पर सेकेंड से चल रही है, ठीक है, तो इनिशियल वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, और मान लो उसमें हमने एक्सेलरेशन दिया 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का, एक्सेलरेशन दिया हमने 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का, ठीक है। तो सवाल यह है कि 10 सेकेंड में गाड़ी कितनी आगे चल जाएगी, तो 10 सेकेंड का हमें क्या निकालना है, डिस्प्लेसमेंट। तो यहां पर t इक्वल टू क्या, 10 सेकेंड पुट करोगे, ठीक है। तो आप बताओ क्या होगा, s इक्वल टू u कितना 10, टाइम कितना 10, प्लस हाफ इंटू a कितना 2, और t का स्क्वायर मतलब 10 का स्क्वायर, ये 2 से 2 कैंसिल, तो आप बताओ ये हो गया 100, ये भी हो गया आपका 100, तो आंसर इज 200 मीटर ना यार, ठीक है। मतलब गाड़ी 10 सेकेंड्स में कितनी चल जाएगी आपका 200 मीटर। मतलब अगर अपन को एक पर्टिकुलर टाइम का, एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन ऑफ टाइम का निकालना हो डिस्प्लेसमेंट, तो हम इस इक्वेशन का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन वहीं अगर मान लो किसी ने पूछा कि टेंथ सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, टेंथ सेकेंड का, दसवें सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट, तो वो कैसे निकालोगे? पूरे 10 सेकेंड्स का डिस्प्लेसमेंट निकालोगे, फिर 9 सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट निकालोगे और दोनों को माइनस करोगे तो 10वें सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट आएगा ना, है कि नहीं? मैंने ये कहा कि अगर मुझे एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन ऑफ टाइम के लिए डिस्प्लेसमेंट निकालना हो तो हम इस इक्वेशन का इस्तेमाल करते हैं, सेकंड इक्वेशन का, है कि नहीं? लेकिन अगर मुझे किसी पर्टिकुलर टाइम का, मतलब मुझे टेंथ सेकेंड का, फिफ्थ सेकेंड का, मतलब कोई पर्टिकुलर टाइम का मुझे निकालना हो डिस्प्लेसमेंट, तो हम ये यूज नहीं करेंगे। उसके लिए क्या प्रोसेस होगा सुनना ध्यान से। देखो मैंने क्या बोला कि अगर मुझे टेंथ सेकेंड का निकालना है डिस्प्लेसमेंट, टेंथ सेकेंड का, तो हम पहले 10 सेकेंड्स का निकालेंगे, ठीक है, फिर 9 सेकेंड्स का निकालेंगे, दोनों का जो डिफरेंस होगा वो होगा ना आपका 10 सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट। कैसे? देखो मान लो 10 सेकेंड में गाड़ी यहां से यहां तक जा रही जाएगी, ये ए और ये बी, ठीक है। तो अब बताओ, मैंने कहा कि 10 सेकेंड में गाड़ी यहां से यहां तक पहुंचेगी, ठीक है, मुझे 10वें सेकेंड का निकालना है डिस्प्लेसमेंट, तो 9 सेकेंड में गाड़ी यहां तक पहुंची होगी मान लो, ठीक है, ये मान लो पॉइंट पी है, ये पोजीशन उसका 9वें सेकेंड में है और ये पोजीशन 10वें सेकेंड में है।
ठीक है, तो टेंथ सेकंड का निकालना है, मतलब इतना निकालना है ना, 9 सेकंड से लेके 10 सेकंड तक का जो डिस्टेंस होगा वो होगा ना 10 सेकंड का डिस्प्लेसमेंट। तो कैसे निकालोगे? ये डिस्टेंस निकालोगे, ये निकालोगे, दोनों को माइनस करोगे तो ये मिलेगा ना, है कि नहीं? कैसे? देखो अब मैंने ये 10 सेकंड का निकाल लिया, है कि नहीं? अब मैं 9 सेकंड का निकालूँगा, रखो यहां पर टी की वैल्यू 9, तो ये देखो डिस्प्लेसमेंट इन 9 सेकंड्स, ये 10 सेकंड्स का है, अब मैं 9 सेकंड का निकाल रहा हूं, यू तो वही 10 रहेगा, टाइम कितना 9 second plus half into A कितना 2, और ये 9 का स्क्वायर, बताओ ये 90 हो गया, ये कैंसिल हो गया 81, तो ये हो गया 90 प्लस 81 171। तो 9 सेकेंड्स में कितना मूव किया? 171 मीटर, ठीक है, और 10 सेकेंड्स में कितना मूव करेगा? 200 मीटर, मतलब 10वें सेकेंड में कितना मूव किया, उस आखिरी टाइम में कितना मूव किया, तो वो होगा 200 माइनस 171, ठीक है। तो कितना बोलूँगा मैं, एस टेंथ, देखो टी एच ये कितना होगा आपका 200 माइनस 171, तो ये कितना आएगा 29 मीटर, है कि नहीं? ठीक है, मतलब अगर मुझे किसी पर्टिकुलर टाइम का चाहिए डिस्प्लेसमेंट तो वहाँ तक का पूरा निकालो डिस्प्लेसमेंट और उससे एक कम सेकंड तक का निकालो डिस्प्लेसमेंट और दोनों को माइनस कर दो, मिल जाएगा उस पर्टिकुलर टाइम का डिस्प्लेसमेंट, है कि नहीं? ठीक है, मैंने पूछा आपसे कि यार मुझे 11वें सेकंड का डिस्प्लेसमेंट चाहिए, 11 सेकंड का, तो हम पहले 11 सेकंड्स का निकालेंगे, फिर 10 सेकंड्स का निकालेंगे, दोनों को माइनस करेंगे तो 11वें सेकंड का मिलेगा डिस्प्लेसमेंट, है कि नहीं? मान लो मुझे ट्वेंटियथ सेकंड का चाहिए, 20वें सेकंड का चाहिए, तो हम 20 सेकंड्स का निकालेंगे इसका इस्तेमाल करके, फिर 19 सेकंड्स का निकालेंगे इसका इस्तेमाल करके, फिर दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो मिलेगा ना 20वें सेकंड का डिस्प्लेसमेंट ट्वेंटियथ सेकंड का, हाँ है ना? ठीक है, लेकिन अब यहां पर देखो ट्वेंटियथ सेकंड का निकालना होगा तो पहले 20 का निकालो, फिर 19 का निकालो, फिर सब्ट्रैक्ट करो, तब जाके आंसर आएगा। लेकिन ये जो फॉर्मूला है ये हमें डायरेक्ट दे देगा उस पर्टिकुलर टाइम का डिस्प्लेसमेंट। कैसे? देखो अभी मैंने इस एग्जाम्पल में टेंथ सेकंड का निकाला डिस्प्लेसमेंट, टेंथ सेकंड का, ठीक है, तो टेंथ सेकंड का मतलब n इक्वल टू कितना, 10, तो यही u और यही a यहां पर पुट करो और n की वैल्यू 10 पुट करो, यही आंसर आएगा। करके दिखाऊं, इतना करने की जरूरत नहीं पड़ेगी अपन को। देखो ये देखो, मुझे निकालना है 10 सेकंड का, टेंथ सेकेंड का निकालना है मुझे, तो ये देखो क्या होगा, u ten plus A by two, देखो one by two into A, तो one by two into A कितना टू, और टू इंटू एन मतलब टू इंटू टेन ना, two into ten minus one, ठीक। तो आप बताओ ये cancel, ten plus two into ten twenty, twenty minus one nineteen, और नाइनटीन प्लस टेन कितना होगा ट्वेंटी नाइन, ठीक। तो आप बताओ ट्वेंटी नाइन मीटर सीधे आंसर आ गया ना यार। मतलब वो इतना तामझाम करने की जरूरत नहीं पड़ी यार कि पहले दस का निकालो फिर नौ का निकालो फिर माइनस करो तो मिलेगा दसवें सेकंड का डिस्प्लेसमेंट। सीधे इस फॉर्मूले में डाल दो, जो भी पर्टिकुलर टाइम का चाहिए आपको डिस्प्लेसमेंट, आंसर दे देगा वो। मुझे चाहिए ट्वेंटी सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट, बीसवें सेकंड का, एन की वैल्यू डाल दो ट्वेंटी, ठीक है, यू और ए आपको गिवन रहेगा, निकल जाएगा काम, है कि नहीं, ठीक है। चलो, लेकिन ये फॉर्मूला आया कहां से, मैं उसका डेरिवेशन दे देता हूं आपको, ठीक है। चलो मैं देता हूं डेरिवेशन इसका, है ना। तो एक काम करते हैं, यहां देखो ध्यान से, ये देखो मुझे चाहिए डिस्प्लेसमेंट इन एनथ सेकेंड, ठीक है। देखो एनथ सेकेंड बोला मैंने, है ना, तो एन सेकेंड्स और एनथ सेकेंड दोनों में डिफरेंस है ना। एन सेकेंड्स मतलब जीरो से लेके एन सेकेंड्स तक, ठीक है, ऐसा। चलो अब ध्यान देना, मुझे अगर एनथ सेकेंड का निकालना है डिस्प्लेसमेंट, तो इसके लिए मुझे कुछ सवालों का जवाब देना, ठीक है। आप ये बताओ, अगर मुझे टेंथ सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट निकालना था तो हमने क्या किया था, टेन सेकेंड्स का डिस्प्लेसमेंट माइनस नौ सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट, तो मिला था ना टेन सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। अब बताओ मुझे अगर ट्वेंटी सेकेंड का चाहिए था तो क्या किया था हमने, ट्वेंटी सेकेंड्स का डिस्प्लेसमेंट माइनस नाइनटीन सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट, है कि नहीं। मतलब जिस भी पर्टिकुलर टाइम का डिस्प्लेसमेंट चाहिए उतने टाइम तक का डिस्प्लेसमेंट माइनस एक कम सेकेंड तक का डिस्प्लेसमेंट ना। आप बताओ मुझे अगर ट्वेंटी फिफ्थ सेकेंड का चाहिए तो ट्वेंटी फाइव सेकेंड्स का डिस्प्लेसमेंट माइनस ट्वेंटी फोर सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट। तो आप बताओ अगर मुझे एनथ सेकेंड का चाहिए तो एन सेकेंड्स का displacement minus n minus one second तक का डिस्प्लेसमेंट ना।
एन से एक कम क्या होगा, एन माइनस वन, है कि नहीं, बोल सकते हैं हम लोग। अब यहां पर कोई पर्टिकुलर टाइम मालूम नहीं है, मैंने बोला एन, एनथ सेकेंड का चाहिए अपने को डिस्प्लेसमेंट, तो एन सेकेंड्स तक का displacement minus n minus one seconds का डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो ये देखो ध्यान से, हम यहां पर बोल सकते हैं एस एनथ जो होगा वो होगा S displacement in n seconds minus displacement in n minus one seconds, होगा कि नहीं होगा ऐसा, ठीक है। अब देखो ध्यान से, मुझे अगर एन सेकेंड्स का डिस्प्लेसमेंट चाहिए, मतलब जीरो से लेके पूरे एन सेकेंड्स तक का चाहिए, तो हम सेकेंड इक्वेशन का इस्तेमाल करेंगे ना यार, ठीक है। क्या है सेकेंड इक्वेशन, ut, ut t कितना n plus half a t square, a t square मतलब एन स्क्वायर ना, ठीक है, यहां पर टाइम जो है वो एन है, ठीक है। अब बताओ माइनस ऑफ है ना, ये देखो मुझे चाहिए displacement in n minus one seconds, मतलब जीरो से लेके एन माइनस वन सेकेंड तक चाहिए मुझे, तो टाइम का रोल कौन कर रहा है, एन माइनस वन। तो आप बताओ वही सेकेंड इक्वेशन यू टी, लेकिन टी क्या है यहां पर एन माइनस वन, ठीक, प्लस हाफ इंटू ए, ठीक है, हाफ ए टी स्क्वायर मतलब एन माइनस वन का स्क्वायर ना यार, ठीक। चलो अब देखो ध्यान से सॉल्व करना है इसको अपने को, U n plus half a n square minus of bracket open करो, u into n minus one minus half a into n minus one का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखो ध्यान से यहां पर, इधर देखो, इन दोनों में से कॉमन क्या आएगा, u, क्या बचेगा n minus of n minus one ना, ठीक। चलो अब बताओ इन दोनों में कॉमन क्या आएगा, इन दोनों में कॉमन क्या आएगा, हाफ ए कॉमन आ जाएगा, क्या बचेगा n square minus of n minus one का होल स्क्वायर, ठीक। अब देखो ध्यान से यहां पर u n minus bracket open करो माइनस एन प्लस वन, ठीक है, प्लस हाफ ए, ये देखो n square minus of a minus b का होल स्क्वायर लगा दो, a square plus b square minus two a b, तो two into one into one two n ना, ठीक है। अब देखो यहां पर एन से n cancel, u into one is u plus half a ब्रैकेट ओपन करो, n square minus n square minus one plus two n. आप बताओ एन स्क्वायर कैंसिल, तो ये देखो अब फॉर्मूला मिल चुका है आपको, displacement in nth second is u plus half a into minus one plus two n बोलो या टू एन माइनस वन बोलो, बात बराबर ही है। This is your formula, u plus one by two a two n minus one. ठीक है, इस पर्टिकुलर फॉर्मूले से आप किसी भी पर्टिकुलर टाइम का डिस्प्लेसमेंट निकाल सकते हो। Is it clear? ठीक है, तो एक काम करें आप लोग पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चलें अब देखें यहां पर, अब हम करेंगे इसके ऊपर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस। ठीक है, आओ देखो क्वेश्चन कैसे बनते हैं, देखो ध्यान से। क्वेश्चन नंबर वन में क्या कहता है वो, a body accelerate uniformly. Obvious सी बात है, ये जो इक्वेशंस हैं वो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के लिए वैलिड होता है, है ना। ठीक है, a body accelerate uniformly from rest, rest बोल दिया मतलब इनिशियल वेलोसिटी कितनी होगी, जीरो होगी। मतलब ऑब्जर्विंग उसकी शुरू हुई है जब वो रुका हुआ था वहां से, तो इनिशियल वेलोसिटी जीरो। जब भी क्वेश्चन है बोले स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट तो u इक्वल टू जीरो। ठीक है, if the displacement of the body in five second is 125, मतलब पांच सेकेंड्स में उसका डिस्प्लेसमेंट कितना है, 125 metre. Find the displacement of the body in seven seconds, तो आप बताओ कि उसका डिस्प्लेसमेंट कितना होगा सात सेकेंड में। ठीक है, तो यहां पर फिफ्थ सेकेंड नहीं बोला या सेवन सेकेंड नहीं बोला, फाइव सेकेंड्स बोला है, जीरो से लेके फाइव सेकेंड्स तक। तो हम सेकेंड इक्वेशन यूज करेंगे, है कि नहीं। अगर बोलता फिफ्थ सेकेंड तो वो वाला फॉर्मूला यूज करते जो अभी डिराइव किया था अपन ने, है कि नहीं। ठीक है, तो अभी देखो ध्यान से यहां पर आप ये बताओ, इनिशियल वेलोसिटी जीरो है ना, जीरो मीटर पर सेकेंड। ठीक है, अब देखो मुझे निकालना है, सॉरी मुझे गिवन है पांच सेकेंड्स का डिस्प्लेसमेंट। तो आप बताओ यहां पर डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू है 125 है कि नहीं। तो मैं पहले इक्वेशन लिख देता हूं आपके लिए। देखो, since s equal to U T plus half A T square, बताओ डिस्प्लेसमेंट कितना गिवन है, 125, u कितना है जीरो, टाइम टेकन कितना है पांच, प्लस हाफ ए इंटू पांच का स्क्वायर। अब बताओ ये तो कैंसिल हो गया, 125 equal to half A into 25, ये कैंसिल आउट, ये पांच इंटू दो दस, तो ये बताओ 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हुआ क्या एक्सेलरेशन? यस, मतलब पहले गिवन से हमने एक्सेलरेशन निकाल लिया। अब वो क्या पूछ रहे हैं कि बताओ डिस्प्लेसमेंट कितना होगा 7 सेकेंड्स में। ठीक है भाई, कर लेते हैं, क्या दिक्कत है। आप बताओ डिस्प्लेसमेंट इन 7 सेकेंड्स निकालना है, तो यू टी, यू कितना है 0, 0 इंटू टी, टी कितना 7 प्लस हाफ ए, एक्सेलरेशन निकाल चुके हैं 10 इंटू टी का स्क्वायर, मतलब 7 का स्क्वायर ना यार। ठीक है, ये तो 0 इंटू 7 0 हो गया, इसका मतलब नहीं है, ये कैंसिल आउट हो गया 5, 5 इंटू 49, तो ये बताओ 5 नाइन ज़ा 45, 5 4 और ये 20 और 4 24, तो 245 मीटर होगा डिस्प्लेसमेंट इन 7 सेकेंड्स। इजी। ठीक है, चलो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। चलो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 में क्या कहता है वो, देखो ध्यान से। The initial velocity of body accelerated uniformly at the rate of 1.2 meter per second square is 3.4 meter per second. यहां पर बकायदा बोल दिया कि इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, 3.4 मीटर पर सेकेंड है। ठीक है, u है u। If the final velocity of the body after t seconds is 27.4 meter per second, ठीक है, मतलब t seconds के बाद है ना उसका जो फाइनल वेलोसिटी है वो कितना है, 27.4 metre per second. Then find the value of t। अपन को t की वैल्यू निकालनी है। तो सिंपल क्वेश्चन है ये, देखो ध्यान से यहां पर आप बताओ इनिशियल वेलोसिटी कितनी, 3.4 मीटर पर सेकेंड, फाइनल वेलोसिटी कितनी, 27.4 मीटर पर सेकेंड, टाइम टेकन यहां पर तो t ही है ना, ठीक है चलो, और एक्सेलरेशन गिवन है ना, एक्सेलरेशन ये, तो एक्सेलरेशन कितना है 1.2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और ये बताओ t निकालना है, u दिया है, v दिया है, a दिया है, t निकालनी है, तो ये पहले equation of motion में ही आता है ना सब कुछ। आप बताओ पहला इक्वेशन जो होगा v equal to u plus A T होता है ना, अभी पढ़ा अपन ने। आप बताओ v पता है, u पता है, a पता है, t निकल जाएगा ना। चलो देखो v की वैल्यू कितनी 27.4, u की वैल्यू कितनी 3.4, a कितना 1.2, टाइम कितना t। अब बताओ 27.4 माइनस 3.4 इज 24 ना, ठीक, इक्वल टू 1.2 इंटू टी। तो आप बताओ ये पॉइंट, तो यहां 10 आएगा, 12 इंटू दो, दो इंटू दस बीस, बीस सेकेंड होगा ना।
मतलब 20 सेकेंड में उसका वेलोसिटी 3.4 से 27.4 मीटर पर सेकंड हो जाएगा। इजी क्वेश्चन, बस आपको देखना है कि गिवन क्या है, उसके अकॉर्डिंग कौन सा equation of motion सुटेबल है, वो अप्लाई करनी है, काम खत्म होगा। ठीक है, चलो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें क्वेश्चन नंबर 2 का, फिर देखते हैं थर्ड क्या बोलता है यहां पर। चलो क्वेश्चन नंबर 3 में क्या बोल रहे हैं देखो, an object moving with an initial velocity of 30 metre per second, ठीक है, इनिशियल वेलोसिटी इतनी है उसकी, accelerate uniformly at the rate of 8 metre per second square for 10 seconds, ठीक है, find the final velocity attained at the end of 10 second, मतलब 10वें सेकंड पे उसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, मतलब v निकालना है मुझे। सिंपल क्वेश्चन है, देखो ध्यान से आप लोग, यहां पर वही पहला इक्वेशन इस्तेमाल हो जाएगा यार, u की वैल्यू 30 मीटर पर सेकंड, टाइम टेकन कितना है 10 सेकंड, फिर एक्सेलरेशन है 8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो ये बताओ कितना वो वेलोसिटी गेन कर लेगा 10वें सेकंड में। तो आप बताओ यहां पर वेलोसिटी निकालनी है तो v निकालनी है अपन को, ठीक है। तो आप बताओ v की वैल्यू कैसे निकलेगी इन सबसे, तो पहला equation of motion u plus A T, तो u कितना आपका 30, a कितना 8, t कितना 10, तो ये 80 और 30 110 मीटर पर सेकेंड, इतना वेलोसिटी गेन कर लेगा 10, 10 सेकेंड के बाद। Is it clear? ठीक है, चलो ये था आपका सिंपल क्वेश्चन नंबर 3, स्क्रीनशॉट लें, फिर देखते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन। चलें अब देखें यहां पर क्वेश्चन नंबर 4 क्या बोलता है वो, a car accelerated uniformly at a rate of 0.25 meter per second square from 30 meter per second for 40 seconds. 40 second तक के लिए उसको एक्सेलरेट किया गया है फ्रॉम 30 मीटर पर सेकेंड से, मतलब 30 मीटर पर सेकेंड उसकी क्या है, इनिशियल वेलोसिटी है, वहां से 40 सेकेंड तक उसको एक्सेलरेट किया गया है, ठीक है, इतने एक्सेलरेशन से। Find the displacement of the car at the end of 40th second, ठीक है, मतलब 40वें सेकंड के बाद कितना होगा उसका डिस्प्लेसमेंट। उसने ऐसा लफ्ज, वर्ड यूज कर लिया at the end of 40th second, ठीक है, मतलब पूरे 40 सेकंड का अपन को डिस्प्लेसमेंट निकालना है, ठीक है। तो यहां पर देखो ध्यान से, यहां पर हम equation of motion use करेंगे second, s equal to U T plus half A T square. अब आप देखो ध्यान से, u कितना 30, टाइम कितना 40, प्लस हाफ ए कितना 0.25 और t कितना 40 का स्क्वायर, ठीक है। ये हो गया 1200, ये हो गया आपका one by two into point two five into sixteen hundred, दो जीरो इसको गिफ्ट करेंगे अपन, plus half into point two five, sorry यहां पर अपन ने दो जीरो इसको दे दिया, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव इंटू सोलह, ये कैंसिल एट, ट्वेल्व हंड्रेड प्लस पच्चीस इंटू आठ कितना होता है, तो ये हो जाएगा आपके पास 200, तो ये हो जाएगा आपके पास 1400 मीटर, ठीक है। तो ये आपका होगा 1200 प्लस 200, 1400 metre is the answer. Is it clear? ठीक है, चलो तो ये था आपका सिंपल क्वेश्चन नंबर 14, इसका स्क्रीनशॉट लें। चलें, तो यहां पर अपना ये जो टॉपिक है equation of motion, ठीक है, ये खत्म होता है, लेकिन इसके ऊपर आपको डीपीपी प्रोवाइड होगा, उसमें होंगे बहुत अच्छे क्वेश्चंस, उसको आप लोग ट्राई करें, फिर हम उसका सोल्यूशन वीडियो भी देखेंगे, ठीक है। तो चलें, ऐसी वीडियो को देखने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल magnetbrains डॉट कॉम पे जाना है या फिर उसका जो यूट्यूब चैनल है वहां पर आप जाएं, ठीक है। वहां पर आपको बहुत सारे कोर्सेस मिलेंगे जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई आपको यहाँ पर पेमेंट या फिर कोई कूपन लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। सारे कोर्सेज बिल्कुल आपको यहाँ पर फ्री अवेलेबल होंगे, ठीक है। तो बस अंत में यही कहूँगा कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और अगर आपको इस वीडियो से कोई नॉलेज मिला हो तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, और अगर आप चैनल में नए हो तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि कोई भी अपकमिंग वीडियो हो वो आपसे बिल्कुल मिस ना हो, और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर करें ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल पाए। Thank you.